आज का टॉपिक है शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी। आज के डेट में हर किसी को मालूम होता है कि शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी क्या होता है। शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी किसे कहते हैं, क्या है, इसकी परिभाषा लिखिए, इन तीनों में क्या अंतर है, ये सब आपसे पूछ दिया जाए तो बिंदास रहिए। जो कुछ भी बताऊंगा वही लिखकर आ जाइएगा, आसानी से नंबर मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शाकाहारी वेजिटेरियन, जो केवल पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाते हैं उन्हें शाकाहारी कहते हैं, शाकाहारी जंतु कहते हैं। पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन घास हो गया, साग सब्जी, आलू, टमाटर, बैगन, प्याज, भिंडी, हरी मिर्च, दाल भात, फल, आम, अमरूद, ये सब ये सब को जो केवल खाते हैं उनको हम कहेंगे शाकाहारी। ठीक है। गाय, भैंस, बकरी, नीलगाय, भेड़, खरगोश, जिराफ, हाथी, घोड़ा, हिरन, गधा, ये सब के सब क्या है, शाकाहारी जंतु। ठीक है। ये सिर्फ पेड़ पौधे से प्राप्त भोजन को खाते हैं, इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं, शाकाहारी। ठीक है। मांसाहारी कार्निवोरस नॉन वेजिटेरियन, जो दूसरे प्राणी को केवल खाते हैं उन्हें मांसाहारी कहते हैं। बाघ, शेर, जंगली कुत्ता, लोमड़ी, भेड़िया, सियार, ये सब के सब केवल मांस खाते हैं। जो केवल मांस खाएंगे उनको हम बोलेंगे मांसाहारी। ठीक है। शाकाहारी और मांसाहारी ये दोनों अगर आपको समझ में आ गया तो सर्वाहारी कुछ भी नहीं है। सर्वाहारी ओमनीवोरस, जो जंतु पादप तथा दूसरे प्राणी दोनों को ही खाते हैं उन्हें सर्वाहारी कहते हैं। जैसे में मानव साग सब्जी भी खाता है और मांस मछली भी खाता है। कौवा, बिल्ली, कुत्ता, चूहा, बत्तख, भालू, मुर्गा, शुतुरमुर्ग आदि, ये सब के सब क्या है, सर्वाहारी जंतु। ठीक है। आप एक शब्द में याद रखिए कि जो साग सब्जी भी खाएगा और मांस मछली भी खाएगा, दोनों चीज़ खाएगा तो उनको हम बोलेंगे सर्वाहारी। ठीक है। अगर आपको अंतर लिखने को बोला जाए तो एक तरफ आप लिख दीजिएगा शाकाहारी, एक तरफ आप लिख दीजिएगा मांसाहारी और एक तरफ लिख दीजिएगा सर्वाहारी। ठीक है, आसानी से नंबर आपको मिल जाएगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए दिन नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।